हाय एवरीवन, तो केम छो मेरी जान, मस्त मजा मा। Welcome you all to another exciting video of educational hikes. और आज के इस वीडियो में हम rain on the roof poem के सभी क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, हमने ऑलरेडी इस पोएम को एक्सप्लेन कर रखा है आपके लिए। अगर आपने उस पोएम को नहीं देखा है, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन नहीं देखा ना, तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर लो या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करो और जो भी चैप्टर आपने मिस कर दिया ना उनको जाकर जरूर देखो। चलो बात करते हैं इस वीडियो की। आज के इस वीडियो में हम जितने भी इन टेक्स्ट क्वेश्चंस बनते हैं इस पोएम से, जितने भी एनसीईआरटी एक्सरसाइजेस होते हैं इस पोएम से, प्लस जितने भी डिफिकल्ट वर्ड्स इस पोएम में यूज हुए हैं, इन सभी को हमने इस वीडियो में कवर किया है। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो जान लो मेरा नाम प्रेम पांडे है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो यार, रेड वाला बटन दबा के, और घंटी को भी दबा देना ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप घंटा मिस ना कर सको। जो लोग रेगुलर व्यूअर हैं हमारे चैनल के, वो आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अपना प्यार दिखाओ। बात करते हैं इस वीडियो की। जी हाँ, सबसे पहले हम बात करेंगे जितने भी Word Meaning आने वाले हैं, जितने भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं जो आपको इस पोएम को समझने में परेशानी पैदा करते हैं ना, सबसे पहले उन वर्ड्स को देख लेते हैं। देखो, first word is patter. Patter का मतलब क्या होता है? जब कभी भी बारिश होती है तो पटर पटर की आवाज आती है ना, बस वही जो साउंड है that is known as patter. जी हाँ, बारिश की बूंदों की जो आवाज होती है उसको हम पैटर कहते हैं, ठीक है। तो patter is what? Sound of rain. Now flashed का मतलब क्या होता है? फ्लैश्ड का मतलब होता है कोई चीज अचानक से आए और अचानक से चली जाए। जैसे हम कभी भी कैमरे से पिक्चर क्लिक करते हैं तो फ्लैश जलता है, तुरंत बंद हो जाता है, that is known as flashed. मतलब कोई चीज अचानक से आ जाए। यहां पर यह वर्ड क्यों यूज हुआ है? क्योंकि भाई पोएट के दिमाग में ना अचानक से बारिश से जुड़ी सभी यादें याद आने लगती हैं, इसलिए ये फ्लैश्ड वर्ड यूज हुआ है, ठीक है। Now third word is humid shadows. इसका मतलब क्या होता है? ह्यूमिड शैडोज का मतलब होता है डार्क क्लाउड्स, काले घने बादल, मतलब ऐसे बादल जो अपने साथ बारिश को लेकर आते हैं उनको हम ह्यूमिड शैडोज कहते हैं। ह्यूमिड का मतलब क्या होता है? ह्यूमिड का मतलब जिसके अंदर नमी हो, जिसके अंदर वाटर की कुछ मात्रा पहले से अवेलेबल हो, उसको हम ह्यूमिड कहते हैं। तो यहां पर क्या ह्यूमिड है? शैडोज, यानी क्लाउड्स जो है वो ह्यूमिड है, मतलब वो बारिश करने वाले बादल हैं, ठीक है। चलो, fourth word is starry sphere. अब स्टारी स्फीयर का मतलब क्या है? स्टारी का मतलब फुल ऑफ स्टार और स्फीयर का मतलब स्काई, मतलब जो खुला आसमान होता है, जो तारों से भरा आसमान होता है, उसको हम स्टारी स्फीयर कहते हैं, ठीक है। मेलोंकली, मेलोंकली का मतलब होता है भाई सन्नाटा, शांति। ब्लिस, ब्लिस का मतलब होता है प्लेजर, या आप कह सकते हो मजा लेना, ठीक है। तो पोएट क्या करता है इस समय बारिश का मजा लेता है इस पोएम में, इसलिए ये वर्ड यूज हुआ है bliss. Now next word is cottage chamber bed. अब ये वर्ड का मतलब क्या हुआ? कॉटेज का मतलब होता है घर, चैम्बर का मतलब होता है घर के अंदर जो रूम है, और बेड का मतलब होता है जो घर के अंदर रूम है उसके अंदर जो बेड रखा गया है उसको हम कॉटेज चैम्बर बेड कहते हैं। यानी वो बेड जो हमारे बेडरूम में रखा गया है उसको हम कॉटेज चैम्बर बेड कहते हैं, ठीक है। केवल कॉटेज चैम्बर का मतलब क्या होता है? कॉटेज चैम्बर का मतलब होता है बेडरूम। आपके घर में जो आपका बेडरूम होता है उसको आप कॉटेज चैम्बर कहते हो, ठीक है। टिंकल, टिंकल क्या है? To make a light high ringing sound, जो झनकार की आवाज आती है। बारिश की बूंदें जब कभी भी पड़ती हैं, कहीं पर भी पड़ती है, छत पर पड़ती हैं, तो आपने देखा होगा आवाज आती है, बस उसी आवाज को हम टिंकल कहते हैं, ठीक है। टिंकल हमारा एक साउंड वर्ड है। टिंकल का मतलब होता है भाई झन झन की आवाज प्रोड्यूस करना। जैसे बारिश की बूंदें जब आपके छत पर गिरती है ना तो वो एक आवाज निकालती है, बस वही आवाज आपका टिंकल कहलाता है, ठीक है। सिंगल्स, सिंगल्स की मीनिंग क्या होती है भाई? सिंगल्स का मतलब होता है छत के ऊपर रखे जाने वाले जो छोटे-छोटे पत्थर होते हैं उनको हम सिंगल्स कहते हैं। यहां पर पोएट के छत पर जो बारिश की बूंदें गिर रही थी वो कहां पर गिर रही थी? वो सिंगल्स पर गिर रही थी, ठीक है। हिंदी में सिंगल्स को हम खपड़ैल कहते हैं। आपने देखा होगा गांव में खपड़ैल का यूज होता है छतों के ऊपर, तो बस दैट इज सिंगल्स, ठीक है। ड्रीमी फैंसीज, ड्रीमी फैंसीज का मतलब होता है इमेजिनेशन या यादें, ठीक है। रिकलेक्शन, रिकलेक्शंस का मतलब होता है मेमोरीज। जो यहां पर पोएट की बारिश से जुड़ी जितनी भी मेमोरीज थी, जितनी भी रिकलेक्शंस थी, वो पोएट को याद आने लगती हैं, ठीक है। रिकलेक्शन का मतलब ऐसा कलेक्शन जो दोबारा याद आ जाए, मतलब मेमोरीज हमारी, ठीक है। वुफ, वुफ का मतलब क्या होता है? वैसे तो वुफ का मतलब होता है ऊन का गुच्छा, ऊन होता है ना, ऊन, स्वेटर बुनने वाला ऊन होता है। वुफ का मतलब होता है ऊन का गुच्छा। लेकिन यहां पर ये वुफ वर्ड क्यों यूज हुआ है? जो पोएट के दिमाग में बहुत सारी मेमोरीज इकट्ठा हो गई है ना, और ये मेमोरीज इकट्ठा होके एक, एक, एक बहुत प्यारी सी पिक्चर बना लेती हैं, बस उसी को वुफ कहा गया है। Got it? डार्लिंग ड्रीमर्स ये वर्ड किस लिए यूज हुआ है? पोएट के लिए और उसके छोटे-छोटे भाइयों के लिए। ये पोएट बताता है ना कि हमारी माँ हम जैसे डार्लिंग ड्रीमर्स को शाम तक सोने देती थी। तो भैया डार्लिंग ड्रीमर्स कौन है यहाँ पर? पोएट और उसके छोटे बड़े भाई बहन जो भी थे, ठीक है। एरे, एरे वर्ड का मतलब क्या होता है? एरे पुराने लिटरेचर में यूज होता था, जब कोई भी पोएम लिखता था ना तो एरे वर्ड का यूज करता था। एरे का मतलब होता है बिफोर, पहले। लिस्ट, लिस्ट का मतलब क्या होता है? लिस्ट का मतलब लिसन होता है। रिफ्रेन, रिफ्रेन का मतलब क्या होता है? किसी एक हिस्से को बार-बार दोहराना। जैसे आपने कई गानों में देखा होगा ला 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 ला, तो ला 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 कितनी बार यूज हुआ है, ठीक है। तो यहां पर रिफ्रेन हुआ है। अभी इस पोएम में इस वर्ड का क्यों यूज हुआ है? क्योंकि भैया जो बारिश की बूंदें है ना वो बार-बार एक ही आवाज निकाल रही थी, टप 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 टप। तो ये बारिश की बूंदों का क्या है? रिफ्रेन है, रिपीटिंग साउंड है, ठीक है। So these all are the important word meanings from this chapter.
हाय, वैसे तो आज सभी स्टूडेंट्स का एक ड्रीम होता है कि हम आईआईटी और एनआईटी जैसे कॉलेजेस से अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई करें, एम्स जैसे कॉलेजेस से अपनी मेडिकल की पढ़ाई करें, बट आपको पता है इन कॉलेजेस के लिए आपका रैंक भी बहुत अच्छा होना चाहिए, इससे आपकी प्रिपरेशन भी नेक्स्ट लेवल होनी चाहिए। अब अपनी नेक्स्ट लेवल प्रिपरेशन करने के लिए आप अनअकैडमी के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन के साथ जा सकते हो। अगर आप अभी क्लास नाइन्थ में हो तो नाइन टेंथ का कॉम्बो आप ले सकते हो दो साल के लिए। आप अगर दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो ना तो आपको अनअकैडमी प्लस टू इयर्स अपनी तरफ से देता है, जिसमें आप नाइन टेंथ IIT JEE की प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसे ही अगर आप क्लास टेंथ में हो तो you should go for Unacademy class tenth and eleventh subscription. इसके साथ अगर आपका कोई ड्रॉप ईयर है तो वो उसको भी कवर कर लेते हैं इसमें, मतलब आपको दो साल के सब्सक्रिप्शन में पूरे चार साल मिलने वाले हैं।
अनअकैडमी का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेने के अपने अलग फायदे हैं, इसके अलग बेनिफिट्स हैं। अगर आप कभी भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो, जैसे आप क्लास नाइन टेंथ का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो या टेंथ इलेवेंथ का या ड्रॉप ईयर का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो ना, तो आपको प्लस क्लासेस में लाइव क्लासेस तो मिलती हैं, साथ साथ टेस्ट एंड क्विजेस कंडक्ट कराए जाते हैं, पूरा एक प्रॉपर सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको एक स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई करवाई जाती है और आपको अलग-अलग कोर्सेज के एक्सेस भी मिल जाते हैं।
You should check the link given in the description box, वहाँ से आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो। मेरा कोड है PREM। अगर आप किसी भी तरीके की परचेसिंग अनअकैडमी के लर्निंग ऐप से कर रहे हो तो आपको ये कोड यूज़ करना चाहिए, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। सो गो फॉर इट।
तो बात करते हैं अब हम in text short answer questions की। इस पोएम से केवल दो क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो कौन से क्वेश्चंस हैं वो हम पढ़ते हैं। Which style of poem writing is used in this poem? आपसे पूछा जा रहा है कि भाई इस पोएम में ये जो पोएट है ना, ये कौन से पोएम राइटिंग स्टाइल का यूज करता है? फ्री वर्स, हैकू, सोनेट या नॉस्टैल्जिया। अब ये क्या है, ये तीनों और ये चारों कौन से राइटिंग स्टाइल है ये तो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन ये जो पोएम है ना, ये नॉस्टैल्जिया राइटिंग स्टाइल है। नॉस्टैल्जिया का मतलब क्या होता है, जब कभी भी हम पुरानी चीजों को याद करते हैं और उसको लिखते हैं तो समझ जाओ वो नॉस्टैल्जिया का एग्जाम्पल है। यहां पर पोएट अपनी मां को याद करता है, मां उसकी बहुत साल पहले हुआ करती थी, इसलिए ये जो पोएम है ये नॉस्टैल्जिया का एग्जाम्पल है। Got it? अच्छा, इस पोएम के राइटर कौन है? तो कोएट स्किनी, याद रखना, he is the writer of this particular poem. अब हम बात करते हैं NCERT exercise question and answer की। आपका जो पहला क्वेश्चन है, इस पहले क्वेश्चन में आपको कुछ फ्रेजेस दिए गए हैं, आपको उसकी मीनिंग बतानी है, ठीक है। चलो, सबसे पहला ह्यूमिड शैडोज। अब ह्यूमिड शैडोज का मतलब क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया, it refers to the dark clouds that produce rain. ये जो ह्यूमिड शैडोज है ये इस पोएम में क्यों यूज हुआ है, क्योंकि उन काले काले बादलों के लिए यूज होता है जो कि बारिश लेकर आते हैं अपने साथ, ठीक है। पोएट जब भी इस पोएम को लिख रहा था ना, तो बारिश आने वाली थी, इसलिए वो लिखता है कि भाई जो काले काले बादल है वो आसमान में छा गए हैं। ह्यूमिड शैडोज ने पूरे खुले आसमान को कवर कर लिया है। ह्यूमिड शैडोज मतलब डार्क क्लाउड, ठीक है। स्टारी स्फीयर्स, आपको पता है कि भाई स्काई फुल ऑफ स्टार्स, यानी खुला आसमान जिसे हम कह सकते हैं। रात में कैसा होता है, रात में पूरे आसमान में तारे होते हैं, खुला आसमान होता है, बस उसी आसमान को हम स्टारी स्फीयर्स कहते हैं, ठीक है। What a bliss, अब इस फ्रेज का मतलब क्या हुआ? What a bliss मतलब कितना मजा आता है। It is a state of complete happiness और जॉय। अगर कभी कोई इंसान बहुत ज्यादा खुश हो जाए, उसे किसी चीज को करने में बहुत मजा आ रहा हो, तो वो ये वर्ड यूज कर सकता है, ये फ्रेज यूज कर सकता है, what a bliss.
ठीक है, फोर्थ की बात करते हैं, a thousand dreamy fancies into busy being start. अब ये जो फ्रेज है इसका मतलब क्या होता है? देखो थाउजेंड जो वर्ड है ना वो किस चीज के लिए यूज हुआ है? इनन्यूमरेबल नंबर ऑफ इमेजिनेशन। और ड्रीमी फैंसीज किस लिए यूज हुआ है? इमेजिनेशन वर्ड के लिए। तो भाई these imaginations keep our busy all the time, keep our mind busy all the time. फिर से समझो, thousand dreamy fancies into busy being start मतलब हजारों इमेजिनेशंस, हजारों बारिश से जुड़ी यादें एक इंसान के अंदर याद आने लगती है जब भी वो बारिश को देखता है। बस इस फ्रेज का मीनिंग यही है। ठीक है, fifth, a thousand recollections weave their air threads into woof. अब देखो यहां पर कौन से रिकलेक्शंस की बात हो रही है। जब पोएट बारिश को देखता है ना तो हजारों यादें एक दूसरे से जुड़ने लगती हैं और एक पूरा गुच्छा बना लेती हैं। बस ये फ्रेज उसी के लिए यूज हुआ है। The poet recollect numerous memories in the rainy season that join together to form a beautiful picture just like in weaving threads mesh together to form a pattern. जब कभी भी हम स्वेटर को बुनते हैं तो आपने देखा होगा कि भाई कई सारे धागे एक इकट्ठा हो जाते हैं और एक पूरा स्वेटर बना लेते हैं। बिल्कुल वैसे ही यहां पर पोएट की जो यादें हैं ना वो बिल्कुल धागे की तरह एक दूसरे से जुड़ जाती हैं और एक ब्यूटीफुल सा पिक्चर अपनी मां का इस पोएट के दिमाग में आ जाता है। ठीक है, चलो second question from this particular poem, what does the poet like to do when it rains. जब बारिश होती थी तो इस बारिश के मौसम में पोएट को क्या करना पसंद था? तो भाई जब कभी भी बारिश होती थी तो पोएट को क्या पसंद था? The poet likes to lie with his head press against the pillow of his cottage chamber bed and listen to the sound of soft rain. जब कभी भी बारिश होती थी ना तो इस पोएट को क्या करना पसंद था? अपना सर तकिए के ऊपर रखकर और अपने बेडरूम में बैठकर बारिश के बूंदों की आवाज सुनना इस पोएट को बहुत पसंद था। ठीक है, अपने बेडरूम में बैठकर तकिए पर अपना सर रखकर और अपने छत के ऊपर जो बारिश हो रही है उसकी टप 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 की आवाज सुनना पोएट को बहुत ज्यादा पसंद था। ठीक है, नाउ थर्ड क्वेश्चन इज कि what is the single major memory that comes to the poet. सबसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई इस पोएम में एक मेमोरी, मतलब पोएट किसी चीज को याद करता है, किस चीज को याद करता है? भाई पोएट की मां को याद करता है। पोएट अपनी मां को याद करता है। जब कभी भी बारिश होती है ना तो पोएट किसको याद करता है? पोएट अपनी मां को याद करता है। The poet's mother is the single major memory that comes to his mind. ठीक है, अच्छा इसी क्वेश्चन में दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि who are the darling dreamers he refers to. ये जो डार्लिंग ड्रीमर वर्ड यूज हुआ है ये पोएम में किसके लिए यूज हुआ है? ये देखो, darling dreamers are those kids who remember their mothers like the poet. अब देखो इस पोएम में जो पोएट है ना वो अपनी मां को याद कर रहा है।
पोएट की माँ क्या करती थी भाई? पोएट को शाम तक सोने दिया करती थी ताकि बारिश के मौसम में पोएट आराम से सपने देख सके। तो भाई पोएट के लिए यहाँ पर डार्लिंग ड्रीमर वर्ड यूज हुआ है, या पोएट के जैसे वो सभी बच्चे जो अपनी माँ को याद करते हैं उनके लिए ये डार्लिंग ड्रीमर वर्ड यूज हुआ है। Now fourth question is what? Fourth question is, is the poet now a child? ये जो पोएट है क्या वो अब भी एक बच्चा है? क्या इसकी माँ अब भी जिंदा है? नहीं, ना तो पोएट अभी भी बच्चा है, पोएट अब बड़ा हो गया है, he is a grown up man, और इसकी माँ अब जिंदा नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई he remembers her when she is inside his cosy cottage and enjoy the pattern of rain on the roof. अब सबसे पहला तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई क्या पोएट अभी भी बच्चा है? नहीं, पोएट बच्चा नहीं है, पोएट बड़ा हो गया है। अब इसकी माँ भी जिंदा नहीं है। अब ये जो पोएट है ये अपनी माँ को तब याद करता है जब ये अपने आरामदायक से बेडरूम में बैठकर बारिश की टपटपाहट को सुन रहा था, तब ये अपनी माँ को याद करता है। ठीक है, देखो यार मैं ये जो पूरा पीडीएफ है ना इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप ये जो क्वेश्चन आंसर है डायरेक्टली अपने, अ, गैलरी में डाउनलोड कर सकते हो और जब कभी भी चाहो पढ़ सकते हो। चलो अभी देखो टाइप टू, ये एनसीईआरटी एक्सरसाइज ही है लेकिन सेकंड टाइप के क्वेश्चंस हैं इसमें। पहला क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है? कह रहा है कि when you were a young child, जब तुम छोटे बच्चे थे, did your mother tuck you in as the poets did? आपसे पूछ रहा है कि भाई जब तुम छोटे बच्चे थे, अभी हमने इस पोएम में क्या देखा, हमने देखा कि जो पोएट की माँ है, जब पोएट छोटा बच्चा था तो उसकी माँ उनको बारिश में सोने दिया करती थी। क्या तुम्हारी भी माँ ऐसा करती थी? बिल्कुल, हम सभी की माँ ऐसा करती हैं। Yes, my mother used to tuck me in when I was a young child. जब मैं छोटा बच्चा था ना तब मेरी भी माँ ऐसे किया करती। जी हाँ, मेरी भी माँ ऐसा किया करती थी जैसे कि पोएट की माँ करती थी। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन तो डन हो गया। डू यू लाइक रेन? आपसे पूछ रहा है क्या तुम्हें बारिश पसंद है? अच्छा एक बात बताओ, अगर बारिश तुम्हें पसंद है, what do you do when it rains steadily और heavily as described in the poem? तुम्हें बारिश अगर पसंद है तो एक बात बताओ, जब बारिश होती है तो तुम क्या करते हो? मतलब जब बारिश धीरे-धीरे होती है तब तुम क्या करते हो, जब बारिश बहुत तेज से होती है तब तुम क्या करते हो? अब ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आंसर क्या होगा? डू यू लाइक रेन? जी हाँ बिल्कुल, बारिश सबको पसंद होती है। क्या करते हो तुम बारिश में? I like rain and prefer to take bath in the rain for some time. भाई जब बारिश धीरे-धीरे हो रही होती है ना तो हम सभी को पसंद होता है कि हम उस बारिश में जाकर नहाएं, ठीक है। लेकिन जब ये बारिश तेज हो जाती है तो हम घर के अंदर आ जाते हैं और इस बारिश को गिरता हुआ देखते हैं, इस नेचर की ब्यूटी को देखते हैं, ठीक है। चलो, so last question from this particular chapter, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि does everybody have a cosy bed? क्या आपके अगल-बगल जितने भी लोग हैं उन सभी के पास सोने के लिए आरामदायक बेड है?
है ऐसा? अब तुम बताओ मुझे, लुक अराउंड यू, अपने अगल बगल देखो और ये बताओ, ये आंसर करो कि भाई तुम्हारे अगल बगल कितने अलग अलग तरीके के लोग रहते हैं, कितने अलग अलग तरीके के जानवर रहते हैं, और वो बारिश के समय अपना टाइम, अपना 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 जो दिन है बारिश के दिन वो कहाँ बिताते हैं, वो कहाँ पर छुपने के लिए जगह ढूंढते हैं जब बारिश होती है, तो ये आपको बताना है। तो हमने आंसर क्या लिखा है, हमने लिखा है नहीं भाई, हर कोई इतना ज्यादा भाग्यवान नहीं होता कि सभी को आरामदायक बेड मिल पाए, ठीक है। To have a cosy bed to lie in when it rains, मतलब जब कभी भी बारिश होती है तो सभी लोग इतने भाग्यशाली, इतने लकी नहीं होते कि उनके पास आरामदायक बेड हो जिसपे वो सो सकें, ठीक है। Not everybody gets to enjoy the comfort of cosy homes, कह रहा है कि भाई सभी के बस की बात नहीं है कि सभी आरामदायक घरों में रहें, क्योंकि भाई किसी किसी के घर टूटे फूटे होते हैं, कोई गरीब होता है, कोई अमीर होता है। अच्छा, हमने अगल बगल के लोगों को जब देखा ना तो हमने शॉपकीपर्स को देखा। जो हमारे बारिश के मौसम में जो शॉपकीपर्स होते हैं वो क्या करते हैं, the shopkeepers of such stalls are delighted as the people waiting for the rain to subside often end up buying tea and snacks. मतलब जो, जो शॉपकीपर्स होते हैं जो कुछ खाने पीने की चीजें बारिश के मौसम में बेचते हैं ना, तो वो क्या होता है, वो क्या करते हैं, जैसे ही बारिश रुकती है तो लोग इंतजार करते रहते हैं कि बारिश रुके, हम बाहर जाएं, चाय नाश्ता ये सब करें, ठीक है। So this is all about this particular poem. मैं फिर से कह रहा हूं, इस पोएम की जो पीडीएफ लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर सकते हो और जब कभी भी मन करे आप इसको लर्न कर सकते हो और एग्जाम में लिख सकते हो। So this is all about this poem, hope you have loved this poem. अपना प्यार जरूर दिखाएं। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।